नमस्कार दोस्तों, आपके और मेरे YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। फिर से आपके लिए लेके आए हैं वीडियो Pakistan से।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
इंडियन आर्मी ने कहा है कि हम अपने बॉर्डर पे पूरी तरीके से तैयार खड़े हुए हैं। इतना कहना था कि Pakistan को एक और सदमा लग गया है,
यही नहीं, अभी और सुनिए।
क्योंकि वहाँ पे फ्रूट क्राइसिस पहले से ही चल रहे हैं, ना जाने कितने क्राइसिस चल रहे हैं उसकी। और इधर से हमारी इंडियन आर्मी ने कमेंट कर दिया है, और जैसे इंडियन आर्मी ने कमेंट किया है वहाँ की आवाम जो है बौखला गई है, पागल हो गई है कि अब हम क्या करेंगे, एक तरफ कुआं है एक तरफ खाई है, तो जाएं तो हम किधर जाएं। तो बिना किसी देरी के चलते हैं वीडियो पे और देखते हैं वीडियो को।
वो आपके सामने ही था कि पहले उन्होंने बॉर्डर पे लगाए थे, वो जहाज़ उड़े थे और हमने उनका पायलट वापस किया है। ये उनको पता होना चाहिए जवाब देते हुए या कोई बात करते हुए। हाँ जी, हाँ जी।
अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज?
तो उनको ये ख्याल करना चाहिए।
ठीक है, वो तो अगर देखा जाए तो उनका हमने एक पायलट पकड़ा, उन्होंने हमारे तकरीबन 92,000 फौजी जो 92-93,000 फौजी 71 की जंग में पकड़े थे।
ये तो रिसेंट, ये तो करीब की बात है ना, वो तो बहुत पुरानी बात है ना। उस टाइम हम इतने कमज़ोर थे।
उस टाइम ईमानदार से बताना, उस टाइम ज़्यादा कमज़ोर थे या इस टाइम ज़्यादा कमज़ोर हैं? उस टाइम हम डिफ़ॉल्ट के करीब नहीं थे, आज तो हम डिफ़ॉल्ट के करीब हैं।
डिफ़ॉल्ट के करीब तो हैं, या डिफ़ॉल्ट के करीब तो इन सियासतदानों ने किया है और कुछ हमारी स्टैब्लिशमेंट ने किया है, वरना अदरवाइज आवाम तो डिफ़ॉल्ट के करीब नहीं है।
ठीक है, अवाम का तो अपना एक मोहब्बत है अपनी कंट्री से। क्या कहना चाहेंगे, उस टाइम हम ज़्यादा मजबूत थे, ज़्यादा स्ट्रेंथ पावर में थे, या 71 में या आज?
मजबूत तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उस टाइम भी थे और आज उससे हम ज़्यादा मजबूत है, लेकिन उस टाइम कुछ हमारी गलतियां ऐसी थी जिनकी वजह से हमारे फ़ौज ने जो है वो कुछ गलतियां की हैं, अवाम ने भी की हैं, सियासी लोगों ने, तो उसकी वजह से वो हमें मतलब फ़र्क पड़ा है, बांग्लादेश का ज़रूर पड़ा है, लेकिन मजबूत अल्हम्दुलिल्लाह हम उस टाइम भी थे जिसके ख़िलाफ़ हम मजबूत हो या ना हो, लेकिन इंडिया के ख़िलाफ़ अल्हम्दुलिल्लाह हम हर वक्त 24 घंटे हाज़िर भी हैं और मजबूत भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं।
वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जाके अपना कमेंट जरूर दीजिएगा, अपनी ओपिनियन जरूर दीजिएगा कि Pakistan के जो हालात हैं वो क्या खुद इंडिया की वजह से हैं या इन्होंने जो हरकतें की हैं अपनी, इन्होंने जो बोया हुआ है उसकी वजह से है।
की क्या वजह है कि इंडिया के ख़िलाफ़, मतलब इंडिया के साथ कोई ख़ास हमारी दुश्मनी है?
बस ये तो आपको भी पता है, हमें भी पता है।
उसने जब मज़ाइल लगा दिए हैं तो फिर
हम मज़ाइल लगाए ना, हम मतलब ये अगर उसने मज़ाइल लगाए हैं, प्रोटेक्शन बॉर्डर तो होता ही मज़ाइल के लिए है या प्रोटेक्शन के लिए, हम प्रोटेक्शन करें ना अपनी।
प्रोटेक्शन है हमारी इंशाल्लाह, वो किसी को बताने के ज़रूरत नहीं है, magar Pakistan के लिए हमारे बच्चे भी हाजिर हैं, हम भी हाजिर हैं।
ज़बरदस्त।
हाँ।
जंग पहले तो ये है कि जंग होनी नहीं चाहिए, आप भी यही चाहिए, ठीक है, लेकिन अल्लाह ना करे कोई ऐसी सिचुएशन बनती है, इकोनॉमिकली जंग लड़ी जाती है, मतलब पैसों से लड़ी जाती है या फिर जज्बे से, क्या कहेंगे?
नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी, कोई भी जंग नहीं चाहता।
जज्बे से।
आप क्या कहेंगे?
जंग तो भाईजान हमेशा जज्बे से लड़ी जाती है,
हमारे पास था जज्बा ईमानी। उस
लेकिन हमारे सियासतदानों को भी ये चाहिए कि उस हालात को देखें जो इंडिया कर रहा है, इनको भी अपने आप को संभालना चाहिए और सबको एक होना चाहिए।
इंडिया तो इकोनॉमिकली बड़ा मजबूत होता जा रहा है, इस बात से तो आप जो से एग्री करेंगे?
वो तो एग्री करेंगे क्योंकि एक तो बहुत बड़ा है और उसकी आबादी इतनी बड़ी है और टेक्नोलॉजी भी उसकी ज़्यादा है, ये तो मानते हैं हम, magar इंशाअल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि हम भी किसी से कम नहीं हैं।
टेक्नोलॉजी में बहुत ठीक है। नहीं, कम तो नहीं है हम, मैं ऐसे पाकिस्तानी मैं भी यही कहूँगा, आप भी यही कह रहे हैं, लेकिन हमने अब प्रैक्टिकल बात करेंगे तो ही शायद हम आगे की तरफ जाएंगे, तो ही हम बेहतरी की तरफ जाएंगे।
प्रैक्टिकल बात तो ये है कि हमारे असासे आपको पता ही है सारे गिरवी पड़े हैं और इकॉनमी का ये हाल है कि अभी बता रहे हैं कि पता नहीं 2 दिन का पेट्रोल रह गया और आटा रह गया और ये वो, इस तरह की बातें।
तो मेरा भी यही सवाल था कि 2 दिन का अगर पेट्रोल रह गया या 4 दिन का आटा रह गया है, ऐसी सिचुएशन में फौजियों को कहाँ से सप्लाई भेजेंगे?
बस हवा निकल गई।
हाँ, और सिर्फ दूसरे नंबर पे सिर्फ ये इंडिया के साथ बात नहीं है, अफगानिस्तान के साथ जो इस टाइम कंडीशन चल रही है, पता है आपको?
हाँ जी बिल्कुल पता है।
हाँ जी, हाँ जी पता पता।
आपको भी पता है। तो अगर उनके साथ, मैं ये सिर्फ बात कर रहा हूँ कि जंग होनी नहीं चाहिए, लेकिन किसी के साथ भी हो जाती है तो हम तैयार हैं। हमें यूनाइटेड होना चाहिए या हम आपस में इल्ज़ाम आज अभी
हमें यूनाइटेड होना चाहिए, magar ये लोग यूनाइटेड होने नहीं दे रहे। ये कोई 12-13 पार्टियां जो जमा हुई हुई हैं, जो कोई अच्छा काम करने के लिए तैयार है उसको करने नहीं दिया जा रहा।
ठीक है,
तो आपके सामने ही है, ये कल नो कॉन्फिडेंस का वोट पड़ा है पंजाब में, तो वो उनके सामने ही है।
हाँ,
पहले वो बड़ी बड़कें लगा रहे थे वज़ीर दाखिला साहब, और आज वो आराम से लेट गए हैं।
ऐसे ही है।
हाँ
मतलब हमारे यहाँ पे हम अपनी अंदरूनी सियासत में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं, दुनिया टेक्नोलॉजी में तरक्की कर रही है, दुनिया IT में, हाँ दुनिया
हाँ, बस हम लड़ाई में हम
ये भी बाहर की साजिश है, हमारे सियासतदानों को इन्हीं आपस में लड़ाने के लिए लगाया हुआ है और ख़ुद वो जो है वो दिन ब दिन जो है हर तरह की वो तरक्कियाँ कर रहे हैं। इनको खुद शर्म आनी चाहिए, जितने भी ये सियासतदान हैं इनको नहीं नज़र आ रहा है।
ये हर भाईजान हर बंदा ज़्यादातर यही कहते हैं जी ये बाहर की साजिश है, हम पागल हैं, आप पागल हैं कि अगर कोई बाहर वाला साजिश करता है तो आप साजिश में आ जाते हैं।
तो कैसी लगी वीडियो आपको कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे एक नई ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
भाई ये तो शुरू से हमारा मुल्क जो है किसी के कहने पे चल रहा है, ये सबको पता है। ये तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हमें कैमरे के ऊपर आके बताना चाहिए। आज 10-12 साल के बच्चे से पूछ लो, वो भी आपको ये बताएगा कि हमारी सियासत के अंदर बाहर के मुल्क और बाहर ख़ास तौर के अमरीका, इसराइल, इंडिया, वो मुदाखलत करता रहता है, सियासत के अंदर भी और मुल्क के अंदर भी।
मैं कहता हूँ मान लिया करते हैं, नो डाउट। हमारे पॉलिटिशियन ये कह चुके हैं जी अमेरिका साजिश करता है, अमेरिका इन्वॉल्वमेंट करता है, कभी किसको
हाँ, ये 8 महीने पहले जो हुआ है वो आपके सामने ही है।
मान लेते हैं। हम क्यों साजिश होने देते हैं? हम पाकिस्तानी या हमारे पॉलिटिशियन क्यों साजिश होने देते हैं?
हमारे पुलिस स्टेशन के अंदर जो है ना सही लोग नहीं हैं। अगर सही ईमानदार लोग आ जाए ना अपने मुल्क और अपने दीन के ऊपर मर मिटने वाले, तो ये बाहर की जरूरत भी नहीं होगी, कभी भी ऐसी बात नहीं कर सकती।
इसका मतलब गलती,
कमज़ोरी हमारे में है, हमारे में कमज़ोरी है, ये बात मानने वाली है। 12-13 साल का बच्चा है, उसको भी ये पता है कि हमारे अंदर कमज़ोर है।
और हम इल्ज़ाम लगा देते हैं उसकी साजिश, उसकी साजिश।
देखिए कि सुबह मैं सबसे पहले काम जो है ना, मैं वो आटा लेके आया हूँ 10 किलो, बड़े मुश्किल से वो।
ये आटा ये बता दें ये है कितने का?
हाँ जी, ये तो उन्होंने दिया हमें 650 रुपये का, लेकिन हाँ जी इजीली नहीं मिल रहा है दुकानों के अंदर।
ये भी सरकारी है इसलिए। कितने टाइम में मिला, कितना लाइन में लगा, कितने टाइम?
ये लाइन तो इस दफ़ा मुझे थोड़ा अच्छा ही मिल गया, 7-8 लोग थे, क्योंकि शहर के अंदर ट्रक खड़ा था, जहाँ पे लोगों की आबादी ज़्यादा है वहाँ पे अगर आप चले जाओ तो पूरा एक दिन ज़ाया होना पड़ता है ये 10 किलो आटे के लिए। और आपने जैसी लड़ाई की बात की
तो यही बात है ना, वो लड़ाई की बात की है। जब आटा आम आदमी को 10 दिन बाद पूरा दिन के बाद 10 किलो का मिलेगा तो लड़ाई में फिर क्या?
भाईजान, तो ये इन सियासतदानों को सोचना चाहिए ना, हमारी फ़ौज को सोचना चाहिए, सियासतदानों को सोचना चाहिए। अब तो लड़ाई वो भी बंदूक वाली लड़ाई मुझे लग रहा है वो ख़त्म हो गई है। अब लड़ाई यही है कि मुल्क को जो है कर्ज़ई करो, कर्ज़ई करो, उनके जो असासे हैं, जो अवाम की बिल्डिंग वगैरह जो जो भी असासे हैं उनके पे कब्ज़ा करो, और उसके बाद मुल्क को ऐसा मजबूर करो कि जो आप उसको कहोगे उनको मानना पड़ेगा।
पैसे की ऐसे ही है।
उसी तरफ हमारा मुल्क जा रहा है अगर देखा जाए।
ऐसे ही देखें, लॉजिकल बात है। अवाम को आहिस्ता आहिस्ता Pakistan की पब्लिक को पता चल रहा है कि भाई अब वो जज्बे वाला, वो फायरिंग शायरिंग वाली लड़ाई ख़त्म।
हाँ जी, वो तकरीबन ख़त्म है। अब तो लड़ाई यही है कि मुल्क को पहले कमज़ोर करो, उनको कर्जा दे दो, उनके ऊपर सूद चढ़ा दो, उनके ऊपर उनके असासों के ऊपर कब्ज़ा कर लो, फिर जो आप उनको कहोगे वो उनको मानना पड़ेगा।
तो इस हिसाब से तो हम ऑलरेडी फिर हार चुके हैं,
बस ये तो आपको भी नज़र आ रहा है, हमें भी नज़र आ रहा है, लेकिन मुझे समझ इस चीज़ की नहीं आ रही है कि 155 सीटों वाले को बाहर बिठाया हुआ है, वो बेचारा रोडों के ऊपर जो है जलसे भी कर रहे हैं, अवाम को भी इकट्ठा कर रहा है, गोलियां भी खा रहा है, लेकिन जो ताकतवर लोग हैं उनका जो है जनाब वो
गोलियां खा रहे हैं, पब्लिक का कोई कसूर नहीं। लास्ट में ये बता दें, पब्लिक का कोई कसूर नहीं,
पब्लिक का भाईजान, पब्लिक तो हमेशा से बोझ उठाती आ रही, महंगाई का भी उठा रही।
तो पब्लिक बोलती क्यों नहीं अपने हक के लिए?
भाई मैंने आपको बताया पब्लिक को इतना मजबूर कर दिया। अब सुबह से मैं मतलब है पहले आटा लेके आया हूँ, बाद में मैं दुकान पे आया हूँ।
फिर कारोबार भी करना, बोलेगा
हाँ जी, हाँ जी, तो क्या करे बंदा, क्या करे बताएं।
ठीक है।